जय हिंद सभी को। तो क्या अब सबका हृदय गति बिल्कुल बढ़ गया होगा, सबका दिल का धड़कन बिल्कुल तेज हो गया होगा, क्योंकि अब तो final merit list आने वाला ही है। और आप लोग जितना मेहनत किया आज तक अपने जीवन में, सबका सपना साकार होने वाला है। बस अब आपके पास एक महीना भी समय नहीं बचा है, बचा है बताइए। दिसंबर के अंतिम सप्ताह तक आप लोग का final merit list घोषित हो जाएगा। आप लोग उसमें देख सकते हैं कि आपको कौन सा फोर्स अलॉट हुआ है, ठीक है। तो इतना जब आप लोग, इतना दिन तक आप लोग धैर्य साहस के साथ आप लोग रहे हैं, तो और बस अब एक महीना भी तो नहीं है आपके पास। तो आप लोग का कमेंट और मैसेज देख के हमको ऐसा लगता है कि सबका हृदय गति बिल्कुल बढ़ गया है, सबका हालत ख़राब है कि अब क्या होगा, क्योंकि आप लोग इतना दिन से मेहनत किए। आप लोग को याद होगा, आप लोग इंतज़ार करते होंगे कि 2018 में SSC GD का बहाली आएगा, वैकेंसी निकलेगा, ठीक है। उस समय जैसा याद कीजिए उस समय को, उस समय आप लोग कहाँ थे, क्या करते थे, नहीं करते थे। आप लोग वैकेंसी भरे, फॉर्म फिलअप किए और फिर उन उसका रिटर्न एग्ज़ाम देने के लिए गए। सब क्षण को कभी अपने माइंड में घुमाइए कि क्या था वो समय। उसके बाद आप लोग का फिजिकल देने गए, वो गर्मी का दिन याद कीजिए कि किस प्रकार से फिजिकल चल रहा था, आप कितना लास्ट में दम लगाए थे, आपके माइंड में क्या क्या चलता होगा कि अगर फिजिकल पास नहीं हो पाए तो क्या होगा। उसके बाद उतना दिन के बाद फिर आप लोग का डीएमई के लिए कॉलिंग आया, आप लोग डीएमई में गए, आपको पता लगा होगा कि इस सेंटर से इतना, इस बोर्ड से इतना हो रहा है, इस टेबल नंबर से इतना पास हो रहा है। तो डर भी था डीएमई में, सबको बहुत डर था। डर के कारण से सभी लड़के का बीपी हाई था और हम चैनल के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से प्रयास करते थे कि सबका बीपी थोड़ा कंट्रोल रहे। कहा कि लगभग लड़का बीपी में री मेडिकल लेकर के आ रहा था, ठीक है। तो हम बोलते रहते थे लगातार कि मतलब ठंडा पानी पीजिए, नमक वमक मत खाइए, और जो भी होता था। बहुत लड़का का कॉल के लिए नंबर भी लिए थे, ठीक है। तो ये सब बात था। लेकिन छोड़िए, अब ये आप अपने माइंड में घुमाइए कि उतना दिन का मेहनत जो आप लोग सपना सोचे, अब वो आप लोग का साकार होने के लिए जा रहा है। बस अब एक महीना भी आपके पास समय नहीं है। उसके बाद आपके जीवन का जितना भी परेशानी है, आपके माता पिता का, आपका घर परिवार का, सब दूर हो जाएगा, बिल्कुल सब दूर हो जाएगा। किसी को कोई टेंशन नहीं लेना है। हाँ, अब आप लोग के माइंड में ये प्रश्न होगा कि अब आएगा पहले final merit list में नाम, तब ना, तब ना टेंशन दूर होगा जी। हम वो बात भी क्लियर करेंगे कि final merit list में नाम आएगा तो क्यों नहीं आएगा, आखिर डरने वाली बात क्या है। ये 2018 का भर्ती प्रक्रिया है, इसमें कितना चीज़ अलग है आप लोग को हम लगातार बताते रहते हैं, समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है।
तो इसके लिए तो आप लोग धन्यवाद के भागी हैं कि आप लोग को हम कहें कि इतना बड़का मतलब कोरोना काल में आप लोग अपने आप को बचा करके रखे, बर्दाश्त किए कि हाँ चलिए प्रोसेस आगे बढ़ रहा है, कोई बात नहीं, ठीक है। तो आप आप लोग का टोटल चरण क्लियर हो गया, टोटल प्रोसेस क्लियर हो गया, रिटर्न, फिजिकल, मेडिकल, आरएमई। अब आप लोग के आप लोग के हाथ में अब क्या है? कुछ नहीं। जो अब आप लोग के हाथ में था वो कर दिया, ठीक है। आपके पास जितना ताकत था उतना लगा दिए, जितना माइंड था उतना लगा दिए, सब कुछ आप आप लोग कर दिए। अब सब कुछ ऊपर वाला के हाथ में छोड़ दीजिए, अब आपके हाथ में कुछ नहीं है, ठीक है। अब वहाँ आदमी बैठेगा, लिस्ट बनाएगा किसका कितना नंबर है, किसको कौन फोर्स मिलेगा, उस प्रकार से सबको दे देगा। बस माइंड से टेंशन हटा दीजिए, जो आपको करना था आप कर दिए, बस, ठीक है। अब कटअप को लेकर के जो डर आप लोग के माइंड में है वो भी हम दो मिनट में निकाल लेते हैं बाहर। डरिए मत, डरने से क्या हो जाएगा? आप लोग डर के पहले बीमार पड़ जाइएगा तो फिर ट्रेनिंग कौन करेगा जी? उतना दिन से आप लोग यही सोच रहे थे। सोचिए कि कितना बड़ा आप लोग का सपना साकार होने जाएगा। ठीक है, मानते हैं कि आप हमको भूल जाइएगा, ठीक है, कोई बात नहीं। कभी कभी याद कीजिएगा कि हाँ कोई थे, थोड़ा सा सपोर्ट किए थे, और कोई बात नहीं, ठीक है। हमको कुछ नहीं चाहिए, आपको हम शुरू से बोल रहे हैं, ठीक है। बस थोड़ा सा याद कीजिएगा, जहाँ रहिएगा वहाँ से आशीर्वाद दीजिएगा, बस, और कुछ नहीं। तो फाइनल मेरिट का जो डर आपके मन में घुसा हुआ है, देखिए <clears throat> वीडियो बनाने का इच्छा होता है लेकिन फिर कुछ विशेष टॉपिक नहीं मिलता, क्या बताएं। अभी अगर ट्रेनिंग के बारे में बताने लगेंगे तो स्टूडेंट सब बोलने लगे कि अभी फाइनल मेरिट लिस्ट आया ही नहीं है, आप ट्रेनिंग के बारे में बता रहे हैं। तो इसीलिए थोड़ा सा मेरिट पे एनालिसिस करते हैं। देखिए मेरिट का डर, ठीक है। आप लोग एग्जाम के समय में 100 गुना स्टूडेंट बैठे हुए थे, 100 टाइम स्टूडेंट। उसके बाद फिजिकल के टाइम आप लोग 10 गुना स्टूडेंट थे, 10 टाइम, ठीक है। और याद कीजिए कि 10 गुना स्टूडेंट से आप लोग को 3 गुना करने के लिए कितना नंबर बढ़ा दिया। कहीं कहीं कुछ बढ़ा है, कहीं कहीं कुछ नहीं बढ़ा है। तो 10 गुना से 3 गुना, कहीं 2.5 गुना करने के लिए कितना नंबर बढ़ाया? सोच रहे हैं कि 10 से 3 और फिर 3 से, जिसमें 3 पूरा पूरी प्रेजेंट भी नहीं है, डीएमई का हम बात कर रहे हैं, 3 स्टूडेंट पूरा पूरी प्रेजेंट भी नहीं है, उसमें से आपका एब्सेंट और कुछ कुछ पकड़ाया भी है लड़का गलत काम करने में, स्कॉलर टाइप आप बोल सकते हैं उसको। इस प्रकार से लगभग ढाई मान, अच्छा चलिए 3 ही मान लेते हैं, आप लोग मैक्सिमम लेके चलते हैं ना, चलिए मैक्सिमम ही लेके चलते हैं कि 3 गुना स्टूडेंट डीएमई में गया।
जब 10 से 3 करने में इतना कम नंबर बढ़ा तो 3 से 1 करने में कितना कम नंबर बढ़ेगा, आप ही सोचिए ना जी। जितना लड़का है सब नीचे, हम जो पोल करवा रहे हैं, वोटिंग जो करवा रहे हैं कम्युनिटी में, उससे क्या पता लगता है आपको? उससे तो यही ना पता लगता है कि जितना भी स्टूडेंट अधिक मात्रा में है वो सब कम नंबर में है। अधिक हाई नंबर है, मानते हैं कि हाई नंबर है, लेकिन अधिक जो घनत्व है स्टूडेंट, जो अधिक भीड़ है वो नीचे वाले नंबर में है। इसलिए इस बार पॉइंट में सिस्टम है, ऐसा नहीं है कि 71 पे बन रहा है तो 71 पे ही बनेगा, ऐसा नहीं है। इस बार एक नहीं समझे बात को, पॉइंट में 5 अंक तक पॉइंट चले गया है, तो एक एक पॉइंट में हजारों हजार की संख्या में लड़का है, आप पता कीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से बात है। तो 100 गुना से 10 गुना, 10 गुना से 3 गुना, 3 गुना से 1 गुना, क्या हटेगा? पॉइंट में है कटअप। ऑनलाइन एग्जाम था जी, आप लोग का रनिंग था, डीएमई हार्ड था, क्या समझ रहे हैं? ठीक है, टेंशन लीजिए माइंड में, लेकिन उतना मत लीजिए। लेकिन हम ये वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य ये नहीं था कि फाइनल कट ऑफ के ऊपर चर्चा करें। हम तो सिर्फ ये बताने के लिए वीडियो बनाए कि अब वो दिन दूर नहीं जब आप लोग जो बचपन से सोचे थे कि फौज में नौकरी करना है, ये करना है, वो करना है, आप लोग का सपना साकार होने जा रहा है। बस यही थोड़ा सा बात कहने के लिए हम उपस्थित हुए जरा सा आप लोग के लिए। अच्छा, फौज में जो जाता है लड़का, कौन जाता है? अमीर बाप का बेटा जाता है, कौन जाता है? अब पता कीजिए, जो भी हैं आप ही हैं। हमको लगता है कि आपका भी घर का स्थिति ठीक नहीं होगा, लगभग किसी का, मेरा भी नहीं था, ठीक है। तो लगभग जो ज्वाइन करता है ये सब चीज़ में हुआ, SSC GD आर्मी, ये सब चीज़ में कौन लड़का जाता है जिसका स्थिति ठीक नहीं रहता है? प्लस ये आप नहीं कह सकते हैं कि इसका स्थिति ठीक नहीं है वही जाता है। उसके मन में देश प्रेम का भावना होना चाहिए, सबसे पहला पॉइंट यही है, ठीक है, देशभक्ति बस। हाँ, और जो पैसा मिलता है वो उसके परिवार के लिए है, वो अपना परिवार तो चलाएगा ना जी पैसा लेकर के। अब बोलिएगा कि उसी प्रकार से फ्री में देशभक्ति क्यों नहीं करता है? तो फ्री में तो वो करने के लिए तैयार है, लेकिन वो फिर चले जाएगा तो उसका फिर परिवार कौन जोगेगा, ये बात है। हाँ, कुछ कुछ अपवाद में कुछ कुछ ऐसे लड़के हैं जिस जिसके बाप को पैसा का कमी नहीं था और वो अभी फौज में है और सिर्फ अपना जज्बा जुनून के लिए बस, और कोई बात नहीं। लेकिन ठीक है, आप लोग भी, हमको लगता है कि जितने स्टूडेंट हैं सब बहुत ही नीचे से बिलोंग करते हैं। आर्थिक स्थिति का हम बात कर रहे हैं, पैसा का।
तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आप लोग कुछ दिन में, कुछ महीना में सब कुछ भूल जाएंगे कि कैसे था, कैसे एग्ज़ाम हुआ, कैसे ट्यूशन पढ़ने जाते थे, कैसे कोचिंग जाते थे, कैसे एग्ज़ाम, कैसे रिटर्न, कैसे फिजिकल, मेडिकल, आरएमई पूरा प्रोसेस हुआ, इतना दिन तक वेट किए, साला इसी के बीच में कोरोना लगा दिया, किस प्रकार से टाइम पार हुआ, ये सब बात आप भूल जाइएगा, सब बात आप भूल जाइएगा। मजाक नहीं कर रहे हैं, ये रियल बात है, सबके साथ ऐसा ही घटना होता है, ठीक है। और ट्रेनिंग समय को, अपना ट्रेनिंग को इतना मतलब आनंदित बना दीजिए, उसको इतना क्या बोलते हैं उसको, यादगार बना दीजिए कि जीवन भर याद रहे कि हाँ कहाँ कहाँ का लड़का था, ऑल ओवर इंडिया का ट्रेनिंग हम लोग साथ में मिलके किए थे। उस पल को आप मतलब याद रखने लायक यादगार बना दीजिए। और फाइनल कट ऑफ का लेके क्या मन में आप लोग को टेंशन है जी, कट ऑफ बढ़ेगा ही नहीं, आप लोग क्या बात करते हैं, ठीक है। हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोग से खुलकर चर्चा करते हैं, लेकिन दिल का धड़कन तो तेज हो ही गया होगा।